बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम एक्सरसाइज 3.2 के नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं और हमने मेथड वही यूज़ करना है, Newton Raphson मेथड। स्टेटमेंट है हमारे पास, using Newton Raphson method find a root correct to three decimal places of the following. और अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास फ्रॉम फाइव टू ऑनवर्ड, ये सिक्स से ऑनवर्ड तमाम क्वेश्चंस आज हम इस लेक्चर में कवर करेंगे। आर्बिट्रेरी इसमें से कोई क्वेश्चन आपको सॉल्व करके आज मटेरियल सेंड करती हूँ और मैं चूज़ करती हूँ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को, तो इसको सॉल्व करके आपको सेंड करती हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इक्वेशन है x square plus four sine x equal to zero. Okay, और इस इक्वेशन को फंक्शन में चेंज करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, तो फंक्शन बना हमारे पास x square plus four sine x. Okay class, arbitrary check करें, अगर हम इस फंक्शन में x is equal to zero put करते हैं तो हमारे पास फंक्शन की वैल्यू भी ज़ीरो आती है, राइट। ये तो हमारे पास इसका एक रूट हमें जनरली मिल गया, लेकिन क्योंकि हमें Newton Raphson मेथड को यूज़ करते हुए इस इक्वेशन का रूट फाइंड आउट करना है, इसलिए हम इस रूट की बजाय इसका कोई और रूट फाइंड आउट करेंगे और ऑब्वियसली ज़ीरो के अलावा भी इसका कोई और रूट का रूट होगा जो हम अब Newton Raphson मेथड का यूज़ करते हुए फाइंड आउट करेंगे। तो आर्बिट्रेरी कुछ वैल्यूज़ इसमें पुट करते हैं क्योंकि ये रिज़ल्ट हमारे पास पॉजिटिव रहेगा हर सूरत, और यहाँ से आर्बिट्रेरी कोई नेगेटिव वैल्यू आ सकती है अगर हम x की वैल्यू नेगेटिव पुट करें। लेकिन अगर हम x की वैल्यू पॉजिटिव पुट करेंगे तो दोनों ही हमारे पास पॉजिटिव वैल्यूज़ आएंगी, इसलिए इनमें से कोई एक इंटरवल पॉइंट जो है वो नेगेटिव ज़रूर होगा। नेगेटिव इंटरवल से ही हम इसको स्टार्ट करेंगे, इसलिए मैंने इसमें माइनस वन पुट किया और इस कंप्लीट की कैलकुलेशन कंप्लीट करेंगे तो आंसर आ जाएगा minus two point three six five double eight, that is negative. और ज़ीरो को तो हम फाइंड कर चुके हैं, सो इंटरवल के लिए हमारे पास वैल्यूज़ किस तरह से आ सकती हैं, zero one minus one minus two. अब क्योंकि हम एक वैल्यू चेक की, हमने माइनस वन भी चेक कर लिया, ज़ीरो भी, लेकिन इन दोनों का अब इंटरवल तो नहीं बन सकता ज़ीरो और माइनस वन का, इसलिए हम इस साइड वाले नंबर को यानी माइनस टू को चेक करेंगे।
Minus two square sine minus two. और इसकी कंप्लीट कैलकुलेशन करें तो आंसर आएगा zero point three six two eight one. इसका मतलब है जो रूट हम फाइंड आउट करना चाह रहे हैं माइनस टू उसके बहुत नियर है जो फंक्शन में इसकी वैल्यू ज़ीरो पॉइंट से स्टार्ट हो रही है, इसलिए हम इसी को अपना इंटरवल बनाते हैं माइनस वन। और ये देखें ये वैल्यू नेगेटिव है और ये वैल्यू पॉजिटिव है। सो इंटरवल चूज़ किया हमने minus one and minus two. Newton Raphson method के लिए हमें आर्बिट्रेरी एक्स नॉट यूज़ करना होता है। एक्स नॉट यहाँ पर चूज़ कर लेते हैं माइनस टू को ही। क्यों माइनस टू को क्यों यूज़ करेंगे? क्योंकि माइनस टू जो है वो ज़ीरो के बहुत करीब तरीन वैल्यू दे रहा है, इसलिए हम यहाँ पर एक्स नॉट माइनस टू को ही ले लेंगे। लेकिन अगर माइनस टू की यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है इसकी बजाय यहाँ पर कुछ वैल्यू आती two point three six two eight और पॉजिटिव होती, राइट, तब हमारे पास दोनों वैल्यूज़ में डिफरेंस सेम था। हम इस इंटरवल के दरमियान से कोई वैल्यू अपनी एक्स नॉट के तौर पे ले लेते, ठीक है। अगर यहाँ पर ज़्यादा बड़ी वैल्यूज़ आएँ तो आपने इंटरवल के दरमियान से कोई रिज़ल्ट ले, ले, ले लेना है, और अगर यहाँ पर साइड से कोई नंबर ज़ीरो के करीब वैल्यू दे रहा हो तो आपने उसी नंबर को एक्स नॉट ले लेना है। अब इस फंक्शन का डेरिवेटिव ले लें, ये आ गया two x plus four cos x. और अब नेक्स्ट फार्मूला लिखेंगे, F of x n over f prime of x n, और नेक्स्ट इनकी वैल्यूज़, ऊपर फंक्शन आ जाएगा x n square plus four sine x n, over में डेरिवेटिव है, डेरिवेटिव में भी जहाँ एक्स आ रहा है वहाँ पे एक्स एन पुट कर देंगे, एलसीएम ले लें, माइनस ब्रैकेट, अब इन्हें मल्टीप्लाई करवा लें, टू एक्स एन है square plus four x n cos x n minus अब ऊपर से जो रिज़ल्ट सॉल्व हो रहा है उसे सॉल्व कर दें। या क्या x n square plus four x n, four common आ रहा है, यहाँ से फोर भी कॉमन ले लें और ये ब्रैकेट के अंदर x n cos x n minus sine x n. और ये हमारे पास हमारा जनरल फार्मूला बन गया जिसमें हम अपनी वैल्यूज़ अप्लाई करेंगे। तो step by step n equal to zero अब मैंने यहाँ पे पुट किया, x one is equal to x naught square और एक्स नॉट की वैल्यू हम ऊपर डिसाइड कर चुके थे माइनस टू। और कैलकुलेटर वर्क करने के बाद हमारे पास ऊपर का सारा रिज़ल्ट आएगा ten point nine double six three six four divided by five point double six four five eight. और इस सारे डाटा को जब डिवाइड करवाएंगे तो हमारे पास आंसर आएगा minus one point nine three five nine five. Okay, that is the value of x one. अब हम फाइंड करेंगे एक्स टू की वैल्यू। तो फार्मूला में पुट करेंगे एन की जगह पर वन, तो x two is equal to n की जगह पर वन पुट करने से यहाँ पर वन, हर जगह जहाँ एन लिखा हुआ है वहाँ वहाँ वन पुट कर देंगे।
plus four x one cos x one minus sine x one. अब एक्स वन की जगह पर एक्स वन की value that is minus one, ज़रा ज़्यादा वैल्यूज़ हैं इसलिए यहाँ पर ज़रा ज़्यादा स्पेस बना लेते हैं, one point nine three five nine five. Cos और माइनस साइन की जगह ऊपर कम है इसलिए इसको नीचे लिख लेते हैं, minus sine over plus four cos okay class, अब ऊपर वाली सारी कैलकुलेशन कंप्लीट करें तो हमारे पास ऊपर आंसर आ जाएगा ten point two four nine four double three और ओवर में रिज़ल्ट आएगा minus five point three double zero twenty seven और जब इस डाटा को डिवाइड करवाएंगे तो आंसर आएगा minus one point nine three three seven five. और ये है हमारे पास एक्स टू, एक्स वन और एक्स टू में देखें सिमिलर कितने डिजिट्स आ रहे हैं पॉइंट के बाद, तो डेसिमल यानी पॉइंट के बाद हमारे पास यहाँ पर ये टू डिजिट्स आ रहे हैं, nine three five, last three digits हैं नाइन थ्री फाइव। और इसके बाद एक्स टू में हमारे पास जो पॉइंट के बाद डिजिट्स आ रहे हैं वो हैं नाइन डबल थ्री, यानी जस्ट टू डिजिट्स सेम आ रहे हैं और हमें चाहिए थ्री डिजिट्स सेम। तो अभी हमारा और भी प्रोसीजर है जो अब हम नेक्स्ट भी कंटिन्यू करेंगे इसको। फॉर एक्स थ्री यानी हम पुट करेंगे n is equal to two, so we get x three is equal to, formula में पुट करेंगे एन टू तो वैल्यूज़ बनेगी अब इसमें वैल्यूज़ लगा देंगे, जहाँ पे x2 है वहाँ पे x2 की value that is minus one point nine double three seven five. ऊपर वाली सारी कैलकुलेशन कंप्लीट करें तो आंसर आ जाएगा ten point double two five double zero nine और नीचे आ जाएगा minus five point two eight seven six four eight. Point के बाद मैंने ज़्यादा डिजिट्स इस वजह से लिए ताकि मेरे पास ज़्यादा एक्यूरेट डिवीज़न डिजिट्स आएँ। तो आपने भी पॉइंट के बाद इसी तरह ज़्यादा डिजिट्स रखनी है इस मेथड के लिए स्पेशली, ठीक है, ताकि ज़्यादा एक्यूरेट आंसर आए और सिमिलर डिजिट्स हमारे पास आते जाएं, क्योंकि हमें सिमिलर डिजिट्स चाहिए। अगर हम यहाँ पर कम डिजिट्स लेंगे पॉइंट के बाद तो डिवाइड करवाते हुए नंबर्स चेंज हो सकते हैं, इसलिए आपने भी डिजिट्स ज़रा ज़्यादा रखने हैं। सो डिवाइड करवाया तो आंसर आ गया one point nine double three seven five. यहाँ भी डिवाइड करके यही आया और ये वैल्यू है हमारे पास एक्स थ्री की। एक्स टू और एक्स थ्री की वैल्यू को चेक करते हैं, ये तो अप्रोक्सीमेटली सेम हो गई, लेकिन हमें कितना आंसर चाहिए, हमें जस्ट थ्री डेसिमल प्लेसेस तक आंसर चाहिए। So the root correct to three decimal places is equal to minus one point nine three four. इसे राउंड ऑफ करके लिखा तो थ्री फोर बन जाएगा, राइट। आपका कोई क्वेश्चन हो तो वो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा। क्लास बाकी क्वेश्चंस को ट्राई कीजिएगा और ये आंसर्स हैं। क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद यहाँ से आप अपने आंसर्स को मैच कर लीजिएगा, राइट। ओके क्लास, अल्लाह हाफिज़, स्टे ब्लेस्ड, दुआओं में याद रखिएगा।